आप लोग मुझसे अक्सर कहते हैं कि पुंगनूर गाय पर वीडियो बनाइए, पुंगनूर गाय पर वीडियो बनाइए। तो हाजिर हूँ मैं पुंगनूर गाय पर एक छोटा सा वीडियो लेकर। एक बड़ा प्रचलन चल गया है कि पुंगनूर गाय फ्लैट में पाली जा सकती है, फ्लैट में पाली जा सकती है। तो मैं आप लोगों को बता दूं और बार-बार बताता हूं और आज इस वीडियो में फिर से बता रहा हूं कि कोई भी गाय, चाहे पुंगनूर हो या इससे छोटी भी कोई क्यों ना पैदा हो जाए, कोई भी गाय फ्लैट में नहीं पल सकती। ये परंपरा बिल्कुल गलत है। फ्लैट में घर के अंदर गाय पालना, इससे बड़ा पाप कोई दूसरा नहीं है। गाय को कभी आराम नहीं मिलेगा। फर्श में, उसके अंदर स्लीपरी स्थान में गाय कभी भी स्वस्थ और खुश नहीं रह सकती, उसको कभी मानसिक रूप से शांति नहीं मिल सकती है। गाय के लिए ऐसा नेचुरल व्यवस्था ही सर्वोत्तम मानी जाती है। और जिस पुंगनूर नस्ल की गाय की बात हो रही है, आज उन गायों के बीच में मैं हूँ। देखिए, मैं जिस हाइट पर मैं हूँ, मैं बैठ के वो गायें मेरे हाइट के बराबर आई हुई हैं। ये मेरे पीछे ये सफ़ेद रंग की जितनी भी गायें देख रहे हैं, ये पुंगनूर नस्ल की गायें हैं। ये देखिए गौ माता छोटी, हम दोनों एक ही कदकाठी के हैं, एक ही कदकाठी हमारी बैठे बैठे मैच कर रही है और ये वही पुंगनूर नस्ल है। और यहाँ पर वैसे तो क्षेत्रीय नस्ल कोई भी हो, वो अपने क्षेत्र में ही सबसे सफल है और सक्सेसफुल है, लेकिन अगर वो कहीं दूसरे स्थान में चली भी गई है तो उसके लिए वही उत्तम व्यवस्था होनी चाहिए। और वो उत्तम व्यवस्था गुरुग्राम में Gir Amritphal Gaushala में है। इसलिए यहाँ पर 10 से 12 पुंगनूरू नस्ल की गौ माताएँ हैं और बहुत ही अच्छी क्वालिटी की और बहुत अच्छा यहाँ पर ब्रीड कर रही हैं। और ये देखिए इनका स्वास्थ्य, इनका दूध उत्पादन की क्षमता बहुत बेहतरीन ही है। करीब डेढ़ से दो लीटर दूध देने में सक्षम है टाइम का। लेकिन सबसे अच्छी बात है, इन गायों का कोई भी व्यावसायिक इस्तेमाल के लिए यहाँ पर नहीं रखी गई है। इन गायों का दूध सिर्फ इनके बच्चों को पिलाया जाता है। और ये गौ माता आप देखिए कितनी छोटी है और कितनी सौम्य है, कितनी सुंदर है। और मेरे से लगता है कि मेरी आंखों में आंखें डालकर मेरे सामने बैठकर मुझसे बात करना चाहती है। तो ये पुंगनूर नस्ल की गौ माता है। लगभग ढाई से तीन फीट इनकी लंबाई होती है और करीब चार साढ़े चार फीट इनकी ऐसी चौड़ाई होती है और लगभग पाँच फीट तक पहुंच जाती है। तो ऐसी गौ माताओं को ये नेचुरल व्यवस्था ही अच्छी लगती है, तभी ये ग्रूम कर सकती है। और फ्लैट में पालने का जो कल्चर है उसके मैं सख्त खिलाफ हूँ, क्योंकि गाय को ब्रीड करना पड़ता है। गाय को जनरेशन बढ़ाने के लिए उसमें या तो नेचुरली बुल के ज़रिए उसको ब्रीड करना पड़ता है या अच्छे सीमन्स के ज़रिए ब्रीड करना पड़ता है। अगर आपके देश के किसी कोने में अनजान में और अगर आप वीडियो देखकर पुंगनूरू गाय पाल रहे हैं तो ऐसी गलती मत करिएगा, क्योंकि गाय को अगर आप चाहेंगे कि ब्रीड करना है तो इसके सीमन देश में हर कोने में मिलना संभव नहीं है। देश के हर राज्य में मिलना, पुंगनूर के अच्छा सीमन मिलना संभव नहीं है। तो अगर आप इतनी स्वस्थ और अच्छी गायें चाहते हैं तो पहले तो इसे अपने क्षेत्र में पालिए, लेकिन अगर आपको पालना भी पड़ रहा है, आपको नहीं, आपको लगता है कि आपको पुंगनूर ही पालना चाहते हैं, आप छोटी गायें अपने फार्म में पालिए, खेत में पालिए, गौशाला में पालिए और उसके लिए बुल ज़रूर रखिए। जैसा आप देख रहे हैं Gir Amritphal Gaushala में एक बुल है, एक या दो बुल हैं, उसमें से एक बुल ये सामने आप पीछे दिख रहा है, वो इनकी ब्रीड बढ़ाने के लिए यहाँ पहले इनके साथ लाया गया है। तो ये सुविधाएं जब आप किसी भी नस्ल को देंगे तो तब आप गौ संवर्धन कर पाएंगे, तब वो गायें स्वस्थ और व्यस्त रहेंगी और खुश रहेंगी। जैसा आप देख रहे होंगे प्रधानमंत्री मोदी ने जो वीडियो के जरिए दिखाया कि उनके घर में पुंगनूरू नस्ल की गाय है, उसके बाद योगी जी भी आंध्र प्रदेश से ले आए, उनके घर में भी पुंगनूर गाय है। तो अब ऐसे में लोगों को उत्सुकता बढ़ रही होगी कि हम भी अपने घर में गौशाला में ये गाय लाते हैं। तो गाय जब भी लाएं सोच कर समझ कर लाएं कि गाय को ब्रीड भी करना पड़ता है, कि नस्लें भी बढ़ानी पड़ती है, तो इसलिए उसके लिए बुल की व्यवस्था रखनी पड़ती है। तो जब आप इस योग्य हो जाएं कि आप अच्छा बुल रख रहे हैं और आप गाय तभी रखिए जब बुल रख सकते हैं, अच्छे सीमन की व्यवस्था कर सकते हैं, तब आप पुंगनूर नस्ल पर आप काम करने के योग्य हैं। तो देखिए कितनी छोटी, कितनी सुंदर और कितनी अच्छी गौ माताएं हैं। और आजकल क्या है कि इससे भी छोटी-छोटी मिनिएचर गायें तैयार कर दी हैं। हालांकि वो प्रैक्टिकली वो क्रॉस ब्रीडिंग से संभव है, लेकिन मिनिएचर कोई कभी नस्ल नहीं हुई। पुंगनूरू का जो एक्चुअल साइज़ है वो यही साइज़ है और इससे थोड़ा और बड़ी हो सकती है कोई गाय, लेकिन अमूमन जो प्योर पुंगनूरू का साइज़ है वो यही इसी तरह का होता है, लगभग ढाई से तीन फीट और लटकता गल, गल कंबल बिल्कुल मुंह से लेकर आपके यहाँ तक डेवलप तक यहाँ तक जाएगा। और इस गाय की देखिए प्योरिटी देखिए, क्या लंबा गल कंबल है और क्या इसका हम्प उठा हुआ है, एक बल की शरीर है, छोटे छोटे हॉर्न हैं, ऐसा लगेगा जैसे कि ओंगोल नस्ल का छोटा वर्जन है। जब इस तरह की दिखेगी गाय तभी वो पुंगनूरू की प्योरिटी वाली गाय है। तो ये एक शानदार पुंगनूरू है। जब इस क्वालिटी की पुंगनूरू आपको दिखे तभी वो पालने योग्य है, वरना आजकल पुंगनूरू के नाम पर बहुत बड़ा धोखाधड़ी चल रही है। लाखों रुपये, चार पाँच लाख रुपए से शुरू होकर पच्चीस पच्चीस बीस बीस लाख रुपए तक एक जोड़े की गाय का ले लेते हैं। तो आप सावधान रहिए, पुंगनूरू के नाम पर बहुत धोखाधड़ी भी होती है। पुंगनूरू का पालने का जुनून सर से उतार दीजिए, अपनी क्षेत्रीय नस्लों को पालिए, अपनी स्थानीय नस्लों को पालिए, या जिस नस्ल पर आप अच्छे से जानकारी हासिल करते हैं या कर चुके हैं उस नस्ल को पालिए। जय गौ माता, जय गोपाल।